नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भक्तिरुत्तमं श्लोके भवतीर्भवति नैष्टिकी। हरे कृष्णा। <clears throat> तो आज की कक्षा में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे स्कंद एक, अध्याय नौ की चर्चा करेंगे, जिसका शीर्षक है, भगवान कृष्ण की उपस्थिति में भीष्म देव का देह त्याग। तो अभी तक हम पिछले जितनी भी कक्षाएँ उनमें पढ़ते आ रहे थे कि भीष्म पितामह जो हैं, बारह महाजनों में से एक है और उन्होंने अपना शरीर त्याग किया अपनी इच्छा अनुसार। उनकी इच्छा थी भगवान को साक्षात दर्शन करते हुए अपने शरीर का त्याग करना। दूसरा कि पांडवों को आरूढ़ होते हुए मतलब राज सिंहासन पे देख, देखना और तीसरा उनको उपदेश देना। तो इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण के बारे में उपदेश देना तो ये तीनों चीज़ें भीष्म पितामह चाहते थे और यही हुआ। और इस उपरांत जब उन्होंने शरीर त्याग का निर्णय लिया और भगवान श्री कृष्ण चाहते तो पांडवों को युधिष्ठिर महाराज की जो जो मन में भ्रांति थी कि उनके द्वारा युद्ध में सभी लोग मारे गए हैं तो ये जो मन में उनके जो, उनका संकट का विषय था कि मेरे द्वारा ये सब मारे गए हैं, क्योंकि दुर्योधन जो है राजपाट संभाल रहा था, फिर भी क्योंकि मुझे राजपाट मिलने वाला था, इसकी वजह से जो है युद्ध हुआ और मेरी ही कारण जो है सारे कौरव मारे गए। तो भगवान चाहते तो उनको ये समझा सकते थे भगवान ने, परंतु उनके मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न इसलिए की कि वो चाहते थे भीष्म देव द्वारा उनको उपदेश देना और ये भी स्थापित करना चाहते थे दो तरीके से कि भीष्म देव एक महान वैष्णव है। दूसरा कि वो ये कहना चाहते थे कि बड़े से बड़ा महान वैष्णव या दिव्य व्यक्ति भी अगर अधर्म के साथ खड़ा है तो भी धर्म की ही जीत होती है। तो यहाँ पर ये सिद्धांत प्रकट किया भगवान ने इस लीला के द्वारा। आज हम पढ़ने वाले हैं श्लोक संख्या। आज हम करेंगे 21, 22 और 23 की चर्चा। श्लोक संख्या 21 सर सर्वात्मनः सं संदर्शो आद्वयस्यान अहंकृते तत्कृतं मतिवैषम्यं निष्व निष् निष्वधस्य न किंचितः। तो यहाँ पर अनुवाद इस प्रकार से है, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान होने के कारण वे प्रत्येक के हृदय में विद्यमान है। तो यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण जो है, पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है और हर व्यक्ति के हृदय में विराजमान रहते हैं। वे सबों पर समान रूप से दयालु हैं और भेदभाव के मिथ्या अहंकार से सर्वथा मुक्त हैं। तो यहाँ पर भगवान दयालु हैं, किसी भी भक्त में पक्षपात नहीं करते। तो यहाँ पर पक्षपात का एक बहुत सुंदर उदाहरण है कि भगवान की दृष्टि से ब्राह्मण और कुत्ते में कोई भेद नहीं है। क्यों नहीं है? अगर देखा जाए भौतिक दृष्टि से तो एक ब्राह्मण और एक कुत्ते की तुलना करेंगे तो निरादर हो जाएगा, परंतु अगर भगवान के दृष्टिकोण से देखेंगे तो जो आत्मा ब्राह्मण के हृदय में रहती है वही आत्मा कुत्ते के हृदय में भी रहती है। तो क्योंकि आत्मा शाश्वत है, ना मरने वाली है, एक शरीर से दूसरे शरीर में देहांतरण करती रहती है और भगवान का अंश है, इसीलिए दोनों में एक ही प्रकार की आत्मा रहती है। परंतु मनुष्य में जिज्ञासा करने की बुद्धि भगवान ने विवेक दिया है, परंतु पशु में ये विवेक नहीं होता है, यही अंतर है। परंतु भगवान जब अपने दृष्टिकोण से देखते हैं, अपनी दृष्टि से जब सारे संसार को देखते हैं, सारे जीव तत्वों को देखते हैं, तो किसी में भेदभाव नहीं करते। हम क्योंकि भौतिक जगत में आ जाते हैं, भेदभाव का अंतर हम देख पाते हैं। और भगवान क्या है, मिथ्या अहंकार से सर्वथा मुक्त हैं। तो भगवान को किसी प्रकार का कोई भी अहंकार या मिथ्या मतलब भ्रम नहीं होता। अतएव जो कुछ करते हैं वह भौतिक उन्माद से युक्त होता है। वे सर्वदर्शी हैं, समदर्शी हैं। तो बताया जाता है भौतिक उन्माद है, उनसे बिल्कुल परे होता है। और समदर्शी मतलब समको सभी व्यक्तियों को एक समान देखने वाले। आ, मैं दो मिनट का विराम लूंगा, थोड़ी लाइट की कमी होने के कारण मुझे एक लाइट ऐड ऑन करनी है। Just give me two minutes please. Guru Srila Prabhupada की जय। चूंकि वे परम पूर्ण हैं, किन की बात हो रही है? यहाँ भगवान श्री कृष्ण की बात हो रही है। चूंकि वे परम पूर्ण हैं, अतएव उनसे कुछ भी भिन्न नहीं है, क्योंकि परम पूर्ण है और इस संसार में जो कुछ भी है स्वतः भगवान के अंश रूप में सब विद्यमान रहता है। कैवल्य मतलब केवल भगवान की ही वजह से ये सब कुछ प्राकट्य है, इसके अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। प्रत्येक वस्तु तथा हर कोई व्यक्ति उनकी शक्ति की अभिव्यक्ति है। तो रिप्रेजेंट कर रहे हैं भगवान जी, अभिव्यक्ति मतलब भगवान की वजह से ये व्यक्त है इस पूरे संसार में, और इस प्रकार अपनी शक्ति के द्वारा वे सर्वत्र उपस्थित हैं। तो हर जगह गर्भोदकशायी विष्णु के रूप में भगवान कण कण में वास करते हैं, क्योंकि वो उससे अभिन्न है, क्योंकि उससे परे नहीं है। सब सब चीजों में भगवान समांतर रूप में निरंतर रहते हैं।
सूर्य की पहचान सूर्य की किरणों के प्रत्येक इंच के तथा किरणों के प्रत्येक सूक्ष्म कण से भी की जाती है। तो सूर्य की किरणों से और सूर्य के जो कण हैं, उनके द्वारा सूर्य की पहचान की जाती है। इसी प्रकार से भगवान अपनी अभिन्न, विभिन्न शक्तियों के द्वारा सर्वत्र फैले हुए हैं। वे परमात्मा हैं और परम निर्देशक के रूप में सबको, सब, सबों में उपस्थित रहते हैं। तो परम नियंता हमारे हृदय में सबके लिए परमात्मा रूप में रहते हैं और हमें निर्देश देते रहते हैं। तो हमारे जो भक्ति के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ होती हैं, उसके लिए भगवान हमेशा प्रेरित करते रहते हैं। कभी कभार हम गलत कार्यों में संलग्न हो जाते हैं, परंतु हमारा हृदय जो है उसको नकारता है, उसको नहीं करने की इच्छा प्रकट करता है, परंतु हम क्या करते हैं, उस इच्छा को नहीं मानते हैं, क्योंकि हमारे हृदय में भगवान निवास करते हैं और वही हमें प्रेरित करते हैं कि क्या गलत है और क्या सही है है ना। तो बताया जाता है हमारे हृदय में हमारा मन और भगवान दोनों रूप में रहते हैं। एक है, दो पक्षी हैं, एक पक्षी जो कार्य कर रहा है, दूसरा जो उसको साक्षी रूप में देख रहा है। तो इसी प्रकार से भगवान हमें साक्षी रूप से देखते हैं और हमें निरंतर प्रेरित करते रहते हैं कि भक्ति के लिए अनुकूल परिस्थिति कौन सी है और प्रतिकूल परिस्थिति कौन सी है। कई बार कष्ट देके हमारी परीक्षाएं भी लेते हैं, जैसे कि हमने पिछले श्लोक में पढ़ा कि भगवान क्या करते हैं, हमारी परीक्षा लेते हैं बारंबार कि भक्ति के लिए क्या अनुकूल है और भक्ति के लिए क्या प्रतिकूल है, उस अवस्थाओं को हमारे सामने प्रकट करते हैं और फिर क्या होता है, हम उसके अंतर्गत कार्यों को करते हैं। तो हमेशा हमें ध्यान रखना चाहिए कि जब भी हमारे को कोई भी कष्ट या कोई भी विपत्ति आती है तो भगवान के सामने प्रत्यक्ष रूप से हाथ जोड़ के नमन करते हुए ये स्वीकार करना चाहिए कि ये सब हमारे कष्टों द्वारा हो रहा है। और जिस प्रकार से डॉक्टर हमारे जख्मों में, हमारी चोटों पे दवाई लगाता है, मरहम का काम करता है, और हम मन में तो यही सोच रहे होते हैं कि हमारा इलाज हो रहा है, परंतु हमें कष्ट भी हो रहा था। उसी उसी तरह से इस संसार में आप समझ लीजिए भगवान जब हमें कष्ट देते हैं तो मतलब हमारे जितनी भी पुराने पाप कर्म हैं, जो भी जख्म हमें लगे हुए हैं, उनको भगवान क्या कर रहा है, उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो हमें ये सोचना चाहिए कि इस कष्ट को झेलने के बाद, इस कष्ट को भोगने के बाद मुझे आगे एक नया जीवन मिलने वाला है, मेरे पाप कर्म समाप्त होने वाले हैं और मेरा शुद्धिकरण हो रहा है। तो उसी प्रकार से कोई प्रताड़ित करता है, कोई कुछ कहता है, तो ये भगवान की असीम कृपा होती है जब आप इस संसार में कष्टों को झेलते हैं, क्योंकि ये दुखालय अशाश्वतम है। अतः वे <clears throat> पहले से ही समस्त जीवों के सारथी तथा उपदेशक मंत्री हैं। तो यहाँ भगवान के उपदेशक कौन है? मंत्री कहा गया है, मिनिस्टर, जो सारी चीजें नियुक्त करते हैं, मैनेज करते हैं। तो यहाँ पर उपदेशक भी भगवान है और सारथी भी भगवान है।
तो मैंने जैसे पहले भी बताया था कि भगवान अर्जुन के सारथी थे और अर्जुन का रथ चला रहे थे जिसके आगे पाँच घोड़े बंधे हुए थे। तो भगवान हमारी इंद्रियों को सारथी रूप में नियुक्त करते हैं, उन घोड़ों को मार्गदर्शन दे रहे हैं हमारी पाँच इंद्रियों को, है ना? ज्ञान इंद्रियाँ, कर्म इंद्रियाँ। तो भगवान क्या कर रहे हैं? भगवान उसका निर्देशन कर रहे हैं कि कहाँ इन इंद्रियों को ले जाना है, इनको भोग अवस्थाओं में ले जाना है कि भगवान की सेवा में ले जाना है। तो भगवान सारथी रूप में हमारे हृदय में विराजमान रहते हैं और निरंतर हमें उपदेश देते रहते हैं, निर्देशन देते रहते हैं कि अपने जीवन को सत्कार्यों में लगाओ, मतलब भगवान की सेवा में अपने कार्यों को नियुक्त करो, साधु संग करो, भजन क्रिया करो। अतएव जब वे अर्जुन के सारथी के रूप में स्वयं प्रकट होते हैं तो उनके उच्च उच्चस्थ स्थिति में कोई अंतर नहीं आता कि वो सारथी भी बन जाए तो भी वो भगवान रूप में हमेशा रहता है। तो देखिए, सारथी हमेशा निर्देश देने वाला होता है। कहने को तो वो सारथी है, परंतु सारथी क्या होता है, हमारी सारी जो जो हमारा बैलेंस है, हमारा जो रास्ता है, उसको नियुक्त करने वाला, उसको मार्गदर्शन करने वाला कौन होता है? सारथी होता है। मगर भगवान यहाँ पर अर्जुन के सारथी तो बने हैं, परंतु फिर भी वो भगवान है, उनमें कोई अंतर नहीं है। वो आम आदमी या मनुष्य नहीं है या फिर ये साधारण सारथी नहीं है। <clears throat> आगे बताया, यह तो भक्तिमय सेवा की शक्ति है जो उन्हें सारथी या दूत के रूप में प्रदर्शित करती है। तो जब भक्त भगवान के सामने क्या हो जाता है, समर्पित हो जाता है, अपनी शरणागति दे देता है, तो भगवान क्या करते हैं, उसके लिए सारथी भी बनने को तैयार हो जाते हैं। तो जैसे भक्त भगवान के शरणागत हो जाता है तो भगवान का भी हृदय भगवान निकाल के भक्त को दे देते हैं। जैसे एक बच्चा अपने पिता के पास रोदन करते हुए जाता है, जैसे पिता ने डांट दिया मान लो, और एक बच्चा रोते हुए गया और पापा को बोल दिया सॉरी, मुझे माफ कर दो, तो माँ या बाप की क्या स्थिति होती है, उनकी आँखों में आँसू डबडबा जाते हैं और बच्चे को गोद में बैठा लेते हैं और प्रेम करने लेते हैं। ये देखिए, ये भौतिक स्थिति है कि जब माता पिता के साथ बच्चे का ये व्यवहार इस भौतिक जगत में हो रहा है, तो सोचिए भगवान आपके लिए कितने कृपालु हैं। आप उन्हीं का तो अंश हो और उन्हीं की क्वालिटीज आपके अंदर हैं। आप सोचिए आपका अपने बच्चे के प्रति मन ऐसे भर आता है जब आपसे आके क्षमा माँगता है। तो आप सोचिए जब भगवान के शरणागत हम जाएँगे और भगवान से अपने कर्मों की क्षमा मांगेंगे, अपनी गलतियों की क्षमा मांगेंगे, भगवान के शरणागत हो जाएँगे, तो भगवान निरंतर अपने गोद में बैठाएँगे और आपको प्रेम करेंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता। सोचिए आप अपने जीवन में अपने बच्चों को प्रेम करते हैं, सोचिए भगवान के सारे बच्चे इतने सारे जो हैं सब भगवान के अंश हैं, भगवान उनसे प्रेम नहीं करेंगे। बड़ा सिंपल सा सिद्धांत है समझने के लिए। अगर भगवान से प्रेम प्राप्त करना बहुत सिंपल है समझना, मगर जिसका हृदय कॉम्प्लिकेटेड है, भगवान पे श्रद्धा नहीं है, साधु साधुओं पे जो है विश्वास नहीं है, तो उनको कृपा नहीं मिलती। पूर्ण तरीके से भगवान के शरणागत जाने पे ही भगवान अपने हृदय से भक्तों को लगाते हैं।
क्योंकि जीवन की भौतिक अवधारणा से उनका कोई सरोकार नहीं, क्योंकि वो परम आध्यात्मिक सत्ता है। तो भौतिक जगत के जो उतार चढ़ाव हैं, जो भ्रांतियाँ हैं, उनसे उनको कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि वो पूर्ण तरीके से आध्यात्मिक है। उन्हें सिर्फ एक ही कार्य आता है, प्रेम को देना और प्रेम को लेना। अगर वो प्रताड़ित भी कर रहे हैं, दंड भी दे रहे हैं, तो उसके पीछे भी प्रेम छुपा है, और अगर वो प्रेम कर रहे हैं तो भी वो प्रेम है। तो भगवान की कोई भी कार्यकलाप है, चाहे वो असुर का भी वध क्यों ना कर रहे हों, वो असुर का वध भी प्रेमवश करते हैं। ऐसे दंड कहीं मिलेगा? कोई किसी को नहीं मिल सकता। <clears throat> भगवान के सुदर्शन से प्रहार होना ही बहुत बड़ी कृपा का पात्र है। भगवान किसी को अगर दंड दे रहे हैं, ये भी कृपा के पात्र है। तो भगवान दंड देते हैं, वो भी प्रेमवश देते हैं, है ना। तो हमें जो भी कष्ट मिलता है वो भगवान के प्रेम को प्रदर्शित करता है। तो कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो वो नहीं चाहेगा कि भगवान मुझसे प्रेम ना करें? अरे भगवान, आपने मुझे दंड दिया, मतलब आप मुझसे प्रेम करते हैं, तभी आपने पूरा फोकस किया मेरे ऊपर, मुझे सुधारने के लिए मेरे सामने ये विपत्तियाँ भेजी, ये कष्ट भेजे। आज मैं अगर इसको सहूँगा, मतलब आप मुझसे प्रेम करते हैं, मुझे मेरा सुधार चाहते हैं। तो भगवान के प्रेम को समझना बड़ा सरल है। अतः उनके लिए कोई कर्म ना तो उत्कृष्ट है और ना निकृष्ट। तो उनके लिए इस भौतिक जगत में आके कोई भी कर्म या बहुत महान नहीं है और बहुत छोटा नहीं है, सब समांतर है। तो यहाँ पर यही प्रदर्शित हो रहा है, कोई भी उत्कृष्ट या निकृष्ट नहीं है। भगवान का दंड भी उतना ही कृपा पात्र है जितना भगवान का प्रेम करना है ना। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान होने के कारण उन्हें मिथ्या अहंकार नहीं होता। देखो, भगवान सर्वथा सर्वश्रेष्ठ है, इससे ऊपर कोई हो ही नहीं सकता। अच्छा, भगवान को अभिमान क्यों नहीं होता, पता है आपको? भगवान को अभिमान क्यों नहीं होता? बड़ा बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि भगवान, देखो, थोड़ा सा भी किसी के पास धन आ जाता है तो अहंकारी हो जाता है। तो भगवान के पास तो संसार की सर्वश्रेष्ठ शक्ति है, भगवान को अहंकार क्यों नहीं होता? इसका बहुत बड़ा एक कारण है कि अहंकार उसको होता है जिसके बीच में कोई प्रतिद्वंदी होता है। मान लीजिए आपके और मेरे बीच में मुझे परख करनी हो कि कौन श्रेष्ठ है, अभिमान वहाँ आ जाता है कि मैं उससे बड़ा या वो मुझसे बड़ा। मगर भगवान जानते हैं कि मुझसे बड़ा तो कोई है ही नहीं, तो मेरा मेरा मेरे कंपटीशन में तो कोई भी नहीं है, तो भगवान को अभिमान कभी हो नहीं सकता। एक बहुत सुंदर स्टोरी भी आती है कि भगवान ने, भगवान राजा से एक राजा है, उससे मंत्री ने पूछा कि राजा जी आप बताइए कि कौन सा ऐसा कार्य है जो आप कर सकते हैं, भगवान नहीं कर सकते। तो राजा को समय दिया गया सोचने का कि कौन सा ऐसा कार्य है जो मैं कर सकता हूँ, भगवान नहीं कर सकते। भगवान तो सब कुछ कर सकते हैं।
तो अगला दिन आया, पूरी राज्यसभा दोबारा बैठी। तो मंत्री ने कहा, राजा जी आपने सोचा कि क्या ऐसा कार्य है जो आप जो है कर सकते हैं, भगवान नहीं कर सकते? तो राजा बोले, ऐसा तो कोई कार्य नहीं जो भगवान ना कर सकते हो। कहते हैं एक कार्य है, आप अपने राज से, अपने राज्य से किसी को भी बाहर निकाल सकते हैं, परंतु भगवान अपने राज्य से किसी को बाहर नहीं निकाल सकते। उसके पीछे का उसके पीछे की वजह यह है कि आपने राज्य से बाहर निकालने के लिए कोई जगह छोड़ी है, मगर परंतु आपका राज्य सीमित है और भगवान का पूरा संसार, पूरा ब्रह्मांड ही भगवान का राज्य है, उससे बाहर भगवान कहाँ निकालेंगे? ज्यादा से ज्यादा पाताल लोक में, ऊंचे लोकों में कहीं ना कहीं भेजेंगे, वो भी भगवान का ही क्या है, भगवान का ही राज्य है। अपने राज्य से किसी को निकाल नहीं सकते। इसके पीछे भगवान का प्रेम छुपा है कि भगवान ने ऐसा कोई स्थान ही नहीं बनाया जहां से भक्तों को बाहर निकाला जा सके। अगर वो निचले लोकों में भी जाएंगे तो वहां से कृपा प्राप्त करके ऊंचले लोकों में आ जाएंगे, और ऊंचे लोकों में जाएंगे तो वहां से कृपा प्राप्त करके गोलोक धाम चले जाएंगे। तो भगवान ने कोई ऐसा स्थान ही नहीं छोड़ा प्रेमवश जहां से किसी को निकाला जा सके। तो ये भगवान की हेतु की कृपा है, इससे बड़ी कृपा किसी को नहीं मिल सकती, है ना। तो राजा ये बात समझ गया कि मेरे लिए तो बहुत सीमित राज्य है, भगवान ने कोई ऐसा स्थान ही नहीं बनाया जिससे बाहर निकाला जा सके। पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान होने के कारण उन्हें मिथ्या अहंकार नहीं होता। अतएव वे अपने ही <clears throat> अपने को किसी वस्तु से भिन्न नहीं मानते, क्योंकि भगवान इस संसार में सब कुछ है। मान लीजिए मैं और मेरे हाथ में कोई अंतर नहीं है, मगर मेरा हाथ मैं नहीं हो सकता, हाथ तो हाथ ही होगा, परंतु मैं कहूं कि ये हाथ मेरा है तो ये हाथ मेरा ही है, और मेरे हाथ मेरे से जुड़ा है तो मेरा ही है। तो कहने का मतलब ये शरीर के जो अंग हैं ये मेरे हैं। उसी प्रकार से इस संसार में जो कुछ भी है भगवान के अंश रूप में, अंग रूप में है, तो वो भगवान वही है और वो भगवान है, ठीक है ना। परंतु भगवान से विलग हो जाने के बाद उसका कोई, उसका कोई, उसका कोई सरोकार नहीं रहता। जैसे एक मशीन में से एक नट का या किसी पर पार्ट का निकल जाना, तब तक वो मशीन का है और मशीन उसकी है जब तक वो पार्ट उस मशीन से जुड़ा है। परंतु मशीन से अलग हो जाने के बाद एक पुर्जे से ज़्यादा वो कुछ नहीं। उसी प्रकार से इस संसार में जो कुछ भी है भगवान का ही है, क्योंकि भगवान से जुड़ा है, भगवान से अलग नहीं हो सकता, ठीक है ना। उन्हें अहंकार का <clears throat> भाव संतुलित, I am really sorry, उनमें अहंकार का भाव संतुलित रहता है, क्योंकि भगवान में कभी अहंकार नहीं आता। अहंकार तब आएगा जब अपने आप को बहुत श्रेष्ठ मान लेंगे। वो तो भगवान जो है भक्त के, भक्त से प्रेम करते हैं। अगर, अगर पुत्र पिता के सामने कोई महान कार्य कर ले, फॉर एग्जाम्पल, कि मान लीजिए मेरा बेटा है निताय और कोई ऐसा कार्य करे जो बहुत श्रेष्ठ कार्य हो, जो मैंने भी ना किया हो, और मुझे ये बात कोई आके बताए कि आपके बेटे ने ये महान कार्य किया है तो आप बताइए मुझे अपने बेटे से ईर्ष्या होगी या मुझे उस पर अभिमान होगा? अभिमान होगा। उसी प्रकार से जब हम कोई श्रेष्ठ कार्य करते हैं तो भगवान को हम पे अभिमान होता है, हमसे कभी ईर्ष्या हो ही नहीं सकती। और भगवान से श्रेष्ठ कोई है नहीं, पिता तो पिता ही रहेगा, पिता पुत्र नहीं बन सकता, तो पिता तो पिता ही रहेगा। और जो कोई भी है इस संसार में सब भगवान के अंश रूप में उनके बच्चे हैं। अगर हम कोई महान कार्य करते हैं तो भगवान को हमारे प्रति प्रेम आता है, ना कि अहंकार आता है। इसीलिए भगवान का जो संतुलित रहता है, जो भाव है ना भगवान के, संतुलित रहते हैं, उसमें कभी अहंकार नहीं आ सकता। अतएव वे अपने शुद्ध भक्तों के सारथी बनकर अपने को निकृष्ट नहीं मानते कि भक्त का सारथी भी बन जाते हैं तो अपने आप को छोटा नहीं मानते, क्योंकि पिता के कंधे पे चढ़ के पुत्र कहीं भी चला जाता है, मगर पिता तो फिर भी पिता रहता है। उसी प्रकार से जब भगवान को हमारे प्रति प्रेम आता है तो भगवान किसी भी स्थिति में पहुँच जाते हैं। इसीलिए भौतिक जगत में अवतार लेते हैं हम पे कृपा करने के लिए। और सोचिए ग्वाल बालों के उनके पीठ पे चढ़ के गौएँ चराते हैं, क्रीड़ा करते हैं, माता डंडा लेके उनके पीछे भागती हैं वात्सल्य भाव में, है ना। अर्जुन के सारथी बन जाते हैं। ऐसे भगवान कहाँ मिलेंगे जो असीम कृपा प्रदान करते हैं। या तो शुद्ध भक्त की महिमा ही है कि वह अपने भिन्न <clears throat> अपने प्रिय भगवान से सेवा कर लेता है, भगवान से सेवा करा लेता है। तो ये <clears throat> ये तो शुद्ध भक्त की महिमा है जो भगवान से सेवा करा रहे हैं, और भगवान इस सेवा को करके बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान इन सेवाओं को करके बहुत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि कभी बच्चा कहता है कि अपने पिता को कि मेरे लिए घोड़ा बन जाओ, तो पिता प्रेमवश घोड़ा बन जाता है, मगर पिता पिता ही रहता है, वो घोड़ा नहीं बन जाता। पिता तो पिता ही रहेगा, कभी घोड़ा नहीं बनेगा। उसी प्रकार से भगवान प्रेमवश अपने पुत्रों के लिए, अपने भक्तों के लिए कुछ भी बन जाते हैं। आगे श्लोक संख्या 22 की चर्चा करेंगे। तथाप्येकांता भक्तेषु पशय भूपानुकम्पितं यन्मे असूत्यजतः साक्षात् कृष्णो दर्शनमागतः। अनुवाद इस प्रकार से है, सबों पर समान रूप से दयालु होते होते हुए भी वे अब कृपा पूर्वक मेरे साक्षात आए हैं, मेरे समक्ष आए हैं। जब जब मैं मेरे जीवन का अंतिम अंत कर रहा हूँ, क्योंकि मैं उनका अनन्य सेवक हूँ। तो यहाँ बता रहे हैं भीष्म देव जी कि सबों के सामने क्या है, भगवान इतने दयालु हैं क्योंकि मैं उनका अनन्य भक्त हूँ और मैं अपना शरीर त्याग कर रहा हूँ और मेरी इच्छा थी कि मैं शरीर त्याग करते हुए भगवान विष्णु के चतुर्भुजी रूप में दर्शन करूँ और भगवान ने मेरी ये कृपा सुन ली, मेरी कृपा मानी। जब मैंने उनसे कृपा मांगी थी कि मुझे कृपा करें कि मुझे अपने दर्शन प्रदान करें और आज वो मेरे समक्ष मेरी अनन्य भक्ति के कारण वो मेरे समक्ष खड़े। यहाँ पर तात्पर्य लिखते हैं जगत गुरु श्रील प्रभुपाद जी की जय। यद्यपि परम भगवान श्री कृष्ण समदर्शी हैं, किसी पे भेदभाव नहीं करते, समदर्शी मतलब सबके हृदय को जानने वाले, तो भी वह अपने अनन्य भक्तों के प्रति वे विशेष कृपालु रहते हैं, क्योंकि भगव भक्तगण उन्हीं को अपना रक्षक तथा स्वामी मानकर पूर्ण पुरुषोत्तम पूर्ण रूपेण अब उनके शरणागत होते हैं। ठीक है ना। तो यहाँ पर भक्त लोग क्या होते हैं, भगवान को रक्षक और अपना स्वामी मानते हैं और पूर्ण रूपेण उन्हीं पे शरणागत होते हैं, इसीलिए भगवान उन पे कृपा प्रदान करते हैं और समदर्शी रहते हैं सबके लिए। परमेश्वर को अपना रक्षक, मित्र तथा स्वामी मानकर उन्हें अनन्य श्रद्धा रखना शाश्वत जीवन की सहज अवस्था है कि भगवान को अपना रक्षक, मित्र और स्वामी मानना, ये श्रद्धावान व्यक्ति जो है उसका क्या है, ये अवस्था है जीवन की सहज अवस्था जिसको हर व्यक्ति को हृदय में रखना चाहिए। सर्वशक्तिमान की इच्छा से जीव इस तरह बनाया गया है कि जब वह पूर्णतया आश्रित रहता है तब वह सावधानी से सर्वाधिक सुखी होता है। तो यहाँ पर जो है भगवान ने जो भक्त को बनाया ही इस प्रकार से है कि जब वो शरणागत होता है भक्त के, भगवान के शरणागत होता है तो क्या होता है, पूर्णतया सुखी रहता है। सुखी किस प्रकार से रहता है कि देखिए दो अवस्थाएँ आती हैं जीवन में, एक अवस्था आती है कष्ट की अवस्था, एक अवस्था आती है सुख की अवस्था। तो कष्ट की अवस्था में भी भगवान की कृपा को प्राप्त करता है और दुख की अवस्था में भी यही सोचता है कि भगवान मेरे कष्टों को, मेरे पाप कर्मों को क्षीण करने के लिए मुझे कष्ट प्रदान कर रहे हैं, तब भी हाथ जोड़ के भगवान के समक्ष खड़ा रहता है कि ये भगवान की अहेतु की कृपा है जिसके द्वारा मुझे ये कष्ट मिल रहे हैं। तो उसके जीवन में कभी भी दुख का कोई कारण रह नहीं जाता। आप सोचिए दुख का कोई कारण है ही नहीं, दोनों तरीके से मुझे कृपा प्राप्त हो रही है। मैंने जो अच्छे कर्म किए थे उसके द्वारा मुझे भक्ति मिल रही है, और जो मेरे बुरे कर्म थे भक्ति के साधनों द्वारा, जो मैं नाम जप कर रहा हूँ, भजन क्रिया कर रहा हूँ, साधु संग कर रहा हूँ, उसके द्वारा जो मेरे साथ जो कर्म कर रहा हूँ भक्ति के स्थान पे, उसमें क्या हो रहा है, उसके कारण मुझे ये कष्ट भोगने पड़ रहे हैं। देखिए जितना अच्छी तरह आप साधना करेंगे उतने ज्यादा कष्ट नजदीक आएँगे, उतनी जल्दी आपके कर्म कटेंगे, उतनी जल्दी आप गोलोक धाम जाएँगे। इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि जितनी जल्दी आपका बैलेंस बराबर होगा उतनी जल्दी आपको असीम कृपा प्राप्त होगी। तो यहाँ पर बताया जाता है ये हमारा सहज अवस्था है कि हमें भगवान को अपना मित्र रक्षक मानना चाहिए। सर्वशक्तिमान की इच्छा से जीव इस तरह बनाया गया है कि जब वह पूर्णतया आश्रित रहता है तब वह सर्वाधिक सुखी होता है, है ना। तो भगवान जब जो तीन गुण बनाए हैं, तमोगुण, रजोगुण और सतोगुण, इससे मुक्त हो जाता है भक्त, शुद्ध सत्व में रहता है जब इस अवस्था को प्राप्त कर लेता है कि जो कुछ है वो भगवान का है, मैं केवल निमित्त मात्र हूँ, भगवान के द्वारा चलाया गया। जो कहते हैं ना, एक कठपुतली की तरह हम अपने कार्यकलाप करते हैं, परंतु ये चलाने वाले भगवान हैं। भगवान की इच्छा द्वारा सोता है, उठता है, जागता है, अपने परिवार का संरक्षण करता है, परिवार का ध्यान रखता है, दफ्तर जाता है, पैसे अर्जित करता है, भगवान की सेवा करता है, अपने परिवार को अंश रूप में, भगवान के दास के रूप में उनकी सेवा करता है, माता पिता को भी उनका अंश मानता है, संसार में जिसकी सेवा कर रहा है उनको यही समझता है कि भगवान के अंश हैं। मैं केवल भगवान का एक प्रतिनिधि बन के यहाँ पर आया हूँ, जिसको क्या करना है, सबको सेवा प्रदान करनी है। इसमें मेरा कोई अपना योगदान नहीं है, केवल भगवान की इच्छा अनुसार, भगवान की कृपा अनुसार ये कार्यों को मैं कर पा रहा हूँ। <clears throat> इसके विपरीत आगे कहते हैं, इसके विपरीत मनोवृत्ति का होना पतन का कारण है। कि मनोवृत्ति इसके परंतु इसके विपरीत मतलब कि जब हम इस इस स्थिति में नहीं रहते कि हमें भगवान की सेवा करनी है, भगवान हमारे स्वामी हैं, हमारे रक्षक हैं, तो हमारा पतन होने लगता है, क्योंकि हम सब कुछ का स्वामी अपने आप को मानते हैं। हमने घर बनाया, हमने दफ्तर में अपना कंपनी खोली, हम अपने बच्चों का पालन कर रहे हैं, ये पैसे मेरे हैं, ये घर मेरा है। जब इन चीज़ों के कारण अपने आप को मान लेते हैं तो हमारा पतन का कारण होता है, क्योंकि इसके साथ बहुत सारे अपराध युक्त आपके, कहते हैं ना, जब भी कोई चीज़ हमारे जीवन में आती है तो अपराध युक्त होती है। जब भगवान को अर्पित हो जाती है तो अपराध मुक्त हो जाती है, समझना बहुत ज़रूरी है। आपका पेड़ से तोड़ा गया फल भी अपराध युक्त होता है। पता नहीं कितने लोगों ने वहाँ मल त्याग किया होगा उस खेतों में जहाँ वो सेब होगा, पता नहीं कितने लोगों ने चीटिंग प्रोपेंसिटी के द्वारा उन सेब को उगाया होगा, कौन से बैक्टीरियाज, कौन से इसने फर्टिलाइजर डाले होंगे। हो सकता है जो बेचने वाला हो वो शराब पीता हो, उससे उसने जो बेचा उसकी आय से उसने शराब पी, मांसाहार किया, कुछ भी करने वाला हो। तो वो जब सेब पेड़ से टूट के आता है और आपने सबसे पहला काम यही किया कि किसी की प्रॉपर्टी को छीना, जो सेब है, फल जो है पेड़ की प्रॉपर्टी है, आपने क्या किया, पेड़ से उसको ले लिया। मगर परंतु जब भगवान के समक्ष आता है, भगवान को आप भोग रूप में अर्पित करते हैं और जब वो निर्माल्य मतलब प्रसाद बन जाता है तो भगवान उससे क्या करते हैं, दोष निकाल लेते हैं। तो कोई भी चीज़ जब हमारे इस भौतिक जगत में आती है दोष युक्त होती है, परंतु भगवान को अर्पित करने के बाद तुरंत ही वो दोष मुक्त हो जाती है।
जब जीवात्मा भौतिक जगत पर प्रभुत्व जमाने के लिए अपनी पहचान गलत ढंग से इस प्रकार करता है, मानो कि वह भगवान से सर्वथा स्वतंत्र है, कि हम अपने आप को स्वतंत्र मान के सब चीजों का मालिक अपने आप को मान बैठते हैं, तब वह पतनशील हो जाता है, तब उसका गिरने लगता है, वो अपने स्थिर से, अपनी स्थिति से, भक्त के स्थान से नीचे गिरने लगता है। सारी कठिनाई की जड़ मिथ्या अहंकार है। ये अहंकार है कि ये सब कुछ मेरा है। मिथ्या मतलब ये झूठा अहंकार है। मनुष्य को चाहिए कि प्रत्येक दशा में वह भगवान के प्रति आकृष्ट हो, भगवान के प्रति उसका अटैचमेंट बढ़े और कहे जो कुछ है तेरा, मतलब तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, जय जगदीश हरि। आपने सुना है ना, तो जो कुछ है भगवान का है, हमारा उसमें कुछ भी नहीं है। ये उसी प्रकार की, उसी प्रकार है जैसे किराए के मकान में आप किराया भरते हो और उस मकान में रहते हो, परंतु वो किराए का मकान आपका नहीं होता। इसी तरीके से आपका शरीर और ये भौतिक जगत आपका नहीं है। आप केवल भगवान को सेवाएं प्रदान करते हो और भगवान आपको यहाँ रहने की अनुमति प्रदान करते हैं। भीष्मदेव की मृत्यु शैया के निकट भगवान कृष्ण इसलिए प्रकट हुए क्योंकि वह भीष्म उनके अनन्य भक्त थे, क्योंकि भगवान से चाहते थे कि भगवान के समक्ष वो आए, भगवान उनके पास आए, वो उनके दर्शन कर पाए, इसलिए वहां प्रस्तुत हुए। अर्जुन का कृष्ण से कुछ शरीर का संबंध था, तो यहाँ पर अर्जुन और भगवान के शरीर का संबंध, क्योंकि वो बुआ के बेटे थे, संबंधी भी थे, क्योंकि भगवान उनके मेरे भाई थे, किंतु भीष्म से उनका ऐसा कोई संबंध ना था। अतएव आकर्षण का कारण आत्मा से घनिष्ठ संबंध का है। तो यहाँ पर जो है भगवान वहां इसलिए आए क्योंकि भगवान जो थे अपनी आत्मा द्वारा किससे जुड़े थे? भीष्मदेव से जुड़े थे। इसलिए नहीं आए कि वो उनके मामा के बेटे थे। तो यहाँ जो घनिष्ठता दिखाई जा रही है और भक्त और भगवान के बीच में दिखाई जा रही है, भीष्मदेव जी के कारण वो वहां प्रकट हुए थे। फिर भी चूंकि शारीरिक संबंध अधिक सुखद तथा स्वाभाविक होता है, इसलिए भगवान को जब महाराज नंद या यशोदा का पुत्र कहा जाता है या राधा रानी का प्रेमी कहा जाता है तो वे अधिक प्रसन्न होते हैं। क्योंकि देखिए, जन्म नहीं दिया यशोदा माता जी ने, नंद महाराज ने उन्हें जन्म नहीं दिया, परंतु अगर उन्हें नंद लाल कहा जाता है या यशोदा पुत्र कहा जाता है, यशोदा नंदन कहा जाता है, तो भगवान को अति प्रसन्नता होती है। वसुदेव पुत्र कहने पे इतनी प्रसन्नता नहीं होती जितना नंद महाराज का पुत्र कहने पे होती। और साथ में जब, जब भगवान का नाम श्रीमती राधा रानी से जोड़ा जाता है तो वो और अति प्रसन्न हो जाते हैं। क्या यहाँ से भक्त और भगवान का संबंध है, हृदय का संबंध है, है ना। तो हम भी कहते हैं ना कि हमारे जब से हम कृष्ण भक्ति में आए हैं तब से इतना प्रेम तो हमारे रिश्तेदारों ने कभी नहीं दिया जितने कृष्ण भक्त हमें देते हैं। तो ये कृष्ण का संबंध है, आप और हमारे बीच में कृष्ण स्थापित है।
तो हमारे हृदय में कृष्ण बैठे हुए हैं, इसीलिए आपका हमारा प्रेम अटूट है। जो प्रेम कहीं रिश्तेदारी में भी नहीं हो सकता, ये ब्लड रिलेशन भी इतने स्वीट नहीं हो सकते जितना रिलेशन हमारा आपका है, है ना। और फिर क्या बताते हैं, भगवान के साथ इस प्रकार का शारीरिक संबंध होना भी भगवान की ही प्रेमामयी सेवा के आदान प्रदान का एक लक्षण है। तो भगवान अगर ब्लड, ब्लड रिलेशन भी बना रहे हैं तो भगवान की एक लीला का एक कारण है, है ना। तो भगवान की, भगवान का, भगवान की आदान प्रदान, प्रेम के आदान प्रदान का एक ये भी लक्षण है कि भगवान ने आपको अपना जो है संबंधी बना लिया इस प्रकार से। भीष्मदेव इस दिव्य भाव की मधुरता से अवगत है। वो जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण अगर यहाँ पर आए हैं युद्ध स्थल में, जहाँ मैं मरणासन पे लेटा हुआ हूँ, तो केवल मेरे लिए आए हैं। उनके हृदय में पूरा विश्वास है भगवान के प्रति कि वो मेरे लिए ही वहाँ उपस्थित हैं। इसलिए वह भगवान को विजयी सखे या पार्थ सखे आदि कहकर संबोधित कर रहे हैं। भगवान को विजयी सखे मतलब अर्जुन का सखा कह के बुला रहे हैं, और पार्थ सखे है ना, अर्जुन का सखा, पार्थ सखे, विजयी सखे, कि जो जीते हैं उनका सखा या अर्जुन का सखा कह के संबोधित कर रहे हैं। ठीक वैसे ही जैसे कि उन्हें नंद नंद नंदन या यशोदा नंदन कहा जाता है। उनसे दिव्य मधुर संबंध स्थापित करने का सबसे अच्छा तरीका है कि मान्य भक्तों के माध्यम से उन तक पहुंचा जाए। तो भगवान तब प्रसन्न होते हैं जब किसी भक्त द्वारा भगवान तक पहुंचने की विधि हमें मिल जाती है। रास्ता क्या है? रास्ता है गुरु। लक्ष्य क्या है? भगवान। लक्ष्य तक कौन ले जाएगा आपको? गुरु ले जाएगा। वो मार्गदर्शन कौन करता है? गुरु करता है। ट्रांसपेरेंसी जीवन में कौन लेके आता है? गुरु लेके आता है। अगर आपके और भगवान और आपके बीच में कोई पर्दा है, या आपके और भगवान के बीच में कोई ओझलपन है, या कुछ दिखाई नहीं दे रहा, उसकी ट्रांसपेरेंसी बढ़ाने वाला सिर्फ गुरु होता है। वो गुरु भगवान से प्रार्थना करता है कि इस भक्त पे असीम कृपा करें ताकि ये आपके साक्षात दर्शन कर पाए, आपका श्रवण कर पाए, आपकी वाणी को सुन पाए। तब जाके भगवान कृपा करते हैं। भगवान डायरेक्ट नहीं मिलते। मनुष्य को चाहिए कि उनसे सीधी संपर्क स्थापित ना करे, अपितु किसी माध्यम के द्वारा उन तक पहुंचे जो पारदर्शी तथा सही पथ पर ले जाने में समर्थ हो। पारदर्शी मतलब भगवान और आपके बीच में ट्रांसपेरेंसी डेवलप करें। कहा जाता है ये शास्त्र भी है ना, ये शास्त्र जो है कोडेड होते हैं, इनको डिकोडेड करने के लिए परंपरा के अंदर आना पड़ता है। जैसे कि जैसे कि स्पेशल फोर्सेस होती हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनको डॉक्यूमेंट्स को कोई आम आदमी नहीं पढ़ सकता। क्यों? उसको कोडेड किया जाता है और वही व्यक्ति पढ़ सकता है जिसको फोर्सेस में लिया जाए, उसको डिकोड करना सिखाया जाता है। और जब वो सीख जाता है तो आपस में वो उसको डिकोड करके एक्सप्लेन कर सकते हैं, कोई आम व्यक्ति नहीं पढ़ सकता। उसी प्रकार से जब भगवान अपने अंश अवतार को उत्पन्न करते हैं, जैसे कृष्ण द्वैपायन व्यास देव जी आए और उन्होंने शास्त्रों को लिखा, तो ये शास्त्र कैसे आए? गुरु परंपरा द्वारा आए, गुरु परंपरा से आए। और जो गुरु परंपरा के अंतर्गत आता है वो इसे डिकोड करता है अपनी साधना द्वारा, अपनी भक्ति द्वारा, और भगवान उसे एम्पावर करते हैं ताकि अपने इन शास्त्रों को वो दूसरों को समझा सके। तो इस प्रकार से शास्त्र अपने आप को उजागर करते हैं। जितना ही आपकी शास्त्रों के प्रति निष्ठा होगी, शास्त्र अपने आप को उतना ही आपके समक्ष प्रकट करेंगे। तो आज हम यहीं पर समाप्त करेंगे। तेईसवां श्लोक हम कर लेंगे क्योंकि समय अब हो गया है काफी। तो किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकता है, तब तक मैं इंस्टाग्राम डिवोटीज को थैंक यू बोल दूँ। अम, Rohit ji thank you very much, thank you very much. Ash ji, Ravi Mago ji thank you very much. Aaka Anku Sachdeva ji thank you so much for joining, thank you very much. कल फिर साढ़े नौ बजे आपसे फिर भेंट होगी। आपको कोई प्रश्न है, कोई टिप्पणी है या कुछ रिमार्क देना चाहते हैं तो कमेंट्स में डाल सकते हैं। और मेरा नंबर इंस्टाग्राम पे है, आप उस पर कॉल करके भी पूछ सकते हैं। Thank you so much for joining. Chant and be happy. Hare Krishna.
Hare Krishna.
जी माता जी, फटाफट एक क्वेश्चन आप फटाफट पूछेंगे क्योंकि समय काफ़ी हो गया। जी,
अब ये चैप्टर नंबर कौन सा था जो आप टीच कर रहे थे?
ये चैप्टर कैंटो वन चैप्टर नाइन, श्लोक श्लोक ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू,
भागवत। ओके, भागवतम का।
shrimad Bhagavatam. और पिछले जो भी सीरीज हुई है वो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, ठीक है ना। आप, आप ग्रुप में हैं, ग्रुप में यूट्यूब चैनल है वृंदावन टीवी डॉट कॉम, उस पर आपको सारा जितनी भी क्लासेस हैं वो आपको ऑडियो मिल जाएँगी, आप सुन सकते हैं, ठीक है।
थैंक ठीक है प्रभु, थैंक यू, हरे कृष्णा।
जी हरे कृष्णा। संदीप ठाकुर प्रभु, आपका कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं, बोलिए।
अ, नहीं प्रभु जी, आज कोई प्रश्न नहीं है।
Thank you. Darshan Krishna Prabhu, any question? Thank you very much. Pratibha Mata ji कोई क्वेश्चन? संदीप, सुधांशु प्रभु कोई क्वेश्चन तो पूछ सकते हैं।
नहीं प्रभु, हरे कृष्णा, कोई क्वेश्चन नहीं।
Thank you. Manish Prabhu ji thank you very much for joining. और कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए,
इसको
कोई क्वेश्चन नहीं। आदि सीता माता जी कुछ पूछना चाहती हैं?
एक सेकंड।
आदि सीता माता जी कोई क्वेश्चन है?
नहीं, नहीं प्रभु जी, कोई।
नहीं। तो बहल प्रभु जी आपका कोई क्वेश्चन है या कुछ पॉइंट बताना चाहते हैं, कुछ मार्गदर्शन करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप बता सकते हैं।
हरे कृष्णा।
Thank you very much. Govind Prabhu ji, Anu Mata ji, कोई प्रश्न है, कुछ बताना चाहते हैं प्लीज?
हरे कृष्ण। नहीं प्रभु जी, कोई क्वेश्चन नहीं।
Thank you so much. Madhavi, Madhavi Keshi Mata ji, आपका भी प्रश्न है, कुछ बताना चाहते हैं?
नहीं Prabhu ji, thank you Prabhu ji.
Thank you very much. तो फिर यहीं पर विराम देते हैं। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। वैष्णव ठाकुर की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की जय। Chant and be happy. Hare Krishna.